रुपंदे ही एल्फेम घन कियो एक से दुई मेगा होर्च तपाई को आफने एफेम सनातन अमर आत्मा परमात्मा रुपले अनन्द मात्रमा सबै सधै रहिरनलै आत्मा ज्यान को दैनिक परवचन कारेक्रम अखंडा सुखा अध्वैत प्रदित बलराम जिसी स्वरस्वति को साथमा हर एक दिन दिवसो एक पैंटालिस वजे देखी नमस्कार शीवा सोरुप को अन्वब बारे मां भड़न गर्चो शीवा सोरुप बनना ले शाकार पनी आओंचा निराकार पनी आओंचा अईले परसंगा हो निराकार शीवा को एक हम समृति निराकार पनी आओंचा निराकार पनी के आओंचा निराकार शीवार पनी आओंचा हावा आवा ले ते समुंद्र मा आवा को ज्यादे तिभरताले तुभान आदियरो आयेरा, धेरे मानि सरलाई पनी सखाप पारने, डुवावने, रुखरो डालने, गरारो डालने इतियाती गरे कोंचा, ते आवा को प्रभाव ले, आवा को सकती ले, आवा को शाकार रूप हो अब आवा को निराकार रूप के बने, आवा कोठा मा छाओ, पंखारू न चले को अवस्था में, तो कोठा बीतर आवा तो छाने, तर चले को छाने, तर आवा तो पूराई चाओ, जो बाहरा हावा छा, तो आवा कोठा बीत्रपनी चातर चले को अवस्था में छाने, तो आवा को निराकार को रूप में भूजना सक्चाओ, आवा को शाकार निराकार रूप, अब यो द्रिष्टांत के को लाई बन्नाखे न, शिवा सोरूप को अनुभव को बढ़न गर्न शिवा सोरूप, शाकार रूप में महादेव आदी बाट आहिमें ज्यादे शक्ति शाली प्रभाव रहे को पाउंच हूँ, यस्तो बगवान विश्णु लाई पनी, चक्रत दिने पनी, शिवा नहीं हो, तेसे ले शिवा को शक्ति अपाहार शा, ज्यादे शक्ति मानो, त शाकार हो, अब आहिले को परसंग हो, निराकार शिवा को, किना मने, सदा मुक्ति को लागी, निराकार शिवा लाई जानने परने होंच, संथे मुक्ति को लाई, संथे आनन्द को लाई, इस्थाइत्त को लाई, यसे ले आहिले को परसंग हो, शिवा सोरूप को अनुभब बारे में सदा कालिन मुक्ति को पर्शंगा में अर्थात निराकार शीव लाई जान्ना को लागी एक मात्र बाटो मन को लागी के हो बने शपई परकार को चिंतन रहित भायर जागा रुपले रहे राकने। इस्तो आउस्था में अनुभब मात्र जो शोरुपो तेलाई आमिले जान्ना सक्छां। बड़ो आनन्द रुपले रहन सक्णी हन्चम। अर्थात एक मात्र बाटो मन लाई किने मनो फेरी तेह मन लाई शिवा शोरुप तेह फरकाये पशे तेह मन फेरी मुक्ता उना होच। उनाले जो मन हो जो चित्त हो चित्त मन आधी जो अनकार रुप जो अन्तसकर्ण हो इसला छोटकरी मां मन बन। शिवा शोरुप को अनुभव गर्न लाई एक मात्र बाटो के ओगाये मन लाई यो चिंतन रहित गराऊने। किना मने चिंतन गर्दाता संसार आई रहे को उंचा। मन ले चिंतन गर्दाता को पराऊने। मन ले चिंतन गर्दात्व अनुभव गर्दासन मता संसार मत्र आई राखे। जन्मा जन्मांत तर खन्तन संसार मतर आई राखे। को अनुभव शोरूप को अनुभव पट्टीत गाये न голॉड तेसले मन cities किन्त न रहित गरे अनीम पूरा उप्तस जागा वार यहां को उगन नधाउन आल लाय भया उपने पनी मन ले ज्यान करना गरना सकते यसा हरा निदाय तक मीए डिएफे मन भताय मन कहल मैं? inputs हुझी मन मरा पर पर दरने मन कहल पर दिन्य पर चाहिएust मिन यसी चाहर को जामान कहल था। यसरा यस घ्रीय कि कल जा浮 map । यसम दर ज समय शाळ मन कहतना है कोशिली दर या सब पकomme कहल मन कहल सबस्कुल AGm येसरी जागा रुपले रहरानू परने होन्च। शिव शरुप को अनुभब करने देर शोरीर छेष सराय को देखां मैंते शार यह calling myself मैं अनुभब देखां निग्त लिए तास्चलन को धिक मैंuyor चिंदוך आपलावे%. इस तो आवस्था मा के हुणचभा बिने अनुभव मात्र जो शोऔंप हो। अनुभव मात्र इस तो शोऔंप आ दो चाभव बिने अनुभव अनुभव मात्र को जो सुरुप येसलाई राम्रेरी जानिनी होंचे। अर्था जो कियोल अनुभव मात्र हो, जो सुद्धा अनुभव को अनुभव भाई राखे को होंचे। इस भाटन नहीं, बड़ो आनन्द प्राप्ति होंचे। किना मनें, आनन्द को सुरुत्त शुद्धा सोरुप यो, आनन्द को सुरुत्त परमात्मा हो, परमात्मा ता चेतन हो, चेतन ता कियोल अनुभव हो, त्यो अनुभव हो अनुभव हो अनुभव को एथार्त सोरुप तियो जो सुद्ध सोरुप हो, सारा आनंद को स्रोत तेह हो। तेसे इले इस परकार रहनु बाट अर्थात चिंतन रहित जागा भैर रही रहनु बाट अनुभब मात्र को, अनुभब मात्र ले सोरुप को अनुभब उन जानच। इस तो आवस्था में बड़ो आनंद को प्राप्ति होंचा। अब यू चाहिने शीव शोरुप को अनुभब को पर्शंगमा यकुरा हरो आई राके कोचा। किना मने शीव बने को ता आपनो बास्तव शोरुप हो। सबय को बास्तव शोरुप हो। जो क्योल अनुभब हो। क्योल चेतन हो। क्योल प्रमात्मा हो। जो स्वयम प्रकास हो। तियो नही शीव को शोरुप हो। एसे ले तो क्योल अनुभब अर्थात अनुभब मात्र जो शोरुप हो। तियलाई जाने रा तियो जानी एको जो क्योल अनुभब हो। तो मत्रमा रहे रहां दाए खेरी और आनंद को प्राप्ति हुन्छा जो आनंद जो संदाई छो तो राके को तो संसार लेखना दिये को थे ना संसार लेखना दिये को थे ना संसार को जो चिंतन ले संदे भाय को आनंद लेखना लेखना दिये को थे ना संसार को जो चिंतन ल ही यह शरी शरी शर्वार抹ुद्ड, कीन ही शरी नीकर फूंध अनुभप आपर खरोंध स्धाय ऑचीजन. कोस्तो मन बंदा चिताया को देवार निदाया को ठाहिए को बंदा लंग, भूल इसमjang, लंग बनी आदो कियो, लंग, सोरुप, लंग, इस्तो शोरुप गूरे, रहीरम नभट, कि य२भ रढ़, यहाइ शीया शोरुप, यहाइ शिवा शोरुप, यहाइ शोरुप याईने अभिनासी स्वरुप स्थितहरा ना cambiar Olzain, आनन्द के प्रकट लउपले अनुबड़ी स्मेर इत्र सुरुप में बशिखlynे अनुब्ड़ी ौश्वी सीकत आनन्द चा विलना ला भी छरी संसार ले न भी निहरु को चिंतन ने छेक है रहे कोज़। शरी संचार भने चाहिना तेसको चिंतन भने चाहिना जागा का आउस्तामा चाह बहने छेकने वाला कोई भाय नावव। यस तो कही छेकने वाला नभाय पशे। इहां किवल आनंद को अनुभव रुप रूपले शो रूपले किवल अनुभव रूपले बनाले िथार्था शो रूपा को अनुभव हो आनंद घणा इतारता शोरुप बननाले नहीं कियोन अनुभाब कियोन अनुभाब को ढुपर्णार पन मभाबING अनुभाब को टेह से हैं 묶्पर्णा में यौन आनंद को तुपर्णा तुपर्णार यौन शोरुप in your. शिवर शोरुप, प्रमात्मान शोरुप, चेतन सोरुप and Window you do, अनन्द घन, आनन्द को थोपड़। की वल आनन्द? इसको लागी चिंतन लाई अभावगरणो पर्णी होंच। सारा चिंतन लाई अभावगरणे परियास गरेऊ बने, इसको फलले इसको आनन्द घनम परिणती होंच। आनन्द घनरूपले ठीती सम्भाप भाप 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 अपन्धा रहा भाला मौलिक जो शोरूप छो कियोव अनुभाप भाप सब्सक्भाप भाप भाप आधार्थ शिवा-शोरुप को अनुभव हन्छुँ। कुनिपनी चिन्तन चाईन जागा आवस्था छो आपनो मुल शोरुप कियोल अनुभब मा थिती निरंतर सभावेली भैराखेकु छो इस्तो आवस्थायमा यथार्त शिवा सोरुप को अनुभब छो शिवा सोरुप मानि आनन्द घन, आनन्द या आनन्द, कियोल आनन्द, कियोल आनन्द हो सदाकालिन सोरुप, यस्तो पस्पति नात कियोल आनन्द मा रहन होंच, किना मानि एथार्तमा आनन्द घन देखिया औरको सदाकालिन कुने चाईना, जुनकुरा शिवा सोरुप को अन शिवा सोरूप को अनुभब ले आनन्द घन्णमा अर्था आनन्द आनन्दमा सदाकाल लागी शनातन दुपलि परिपूर्ण रूप्त रही रहनु. आज लाए यतिने गरूं बोली फेरी नया परसंगाले आउंचे तब समन लाए अद्धेत पर्दे बल्राम जी सरसे दिलाए विधा देनों स्नमस्कार